हलो स्टुडेंट्स, वेलकम टो तिवारी अकेडमी, अब हम प्रशनावली चार दसमलव एक पर बढ़ते हैं, इसके पहले प्रशन को अब हम हल करेंगे पहले प्रशन में आपको बोला गया है कि एक नोटबुक की कीमत, एक कलम की कीमत से दो गुनी है इस कथन को निरूपित करने के लिए दो चरों वाला एक रैकिक समीकरण लिखिए और आप देखिए आपके पास एक संकेत लिखा हुआ है, देखिए जब आप प्रशन हल करेंगे किसी परिक्षा में तो वहाँ पर सभाविक सी बात है कि आपको संकेत या हिंट कुछ भी नहीं दिया होगा वहाँ पर आपको खुद से सोचना पड़ेगा तो यहाँ पर जैसे संकेत में भी दिया हुआ है, नोटबुक की कीमत आप एक्स रुपे मान लीजेगा और कलंग की कीमत वाई रुपे मान लीजेगा तो जब आप प्रष्न हल करेंगे अपनी तरफ से तो आपको ऐसा जरूरी नहीं है कि आप नोटबुक की कीमत एक्स ही मानें और कलंग की Y मानें आप हो सकता P और Q मान लें, आप हो सकता A और B मान लें आप कुछ भी मान सकते हैं तो सबसे पहले तो आप इस बात को ध्यान रखी जब भी आप पेपर में सवाल हल करेंगे तो जरूरी नहीं है कि सभी आंसर मैच कर रहे हो क्योंकि हो सकता है आपने कुछ चर अलग माने हैं किसी ने कुछ और चर माने है या आप जब उत्तर पुस्तका में भी देखेंगे इसका उत्तर तो हो सकता है आपका उत्तर और उत्तर पुस्तका का उत्तर अलग-अलग आपको मिले तो आपको बिल्कुल भी संदे नहीं करना है अगर आपने बिल्कुल सब कुछ सही किया है तो अलग-अलग होने पर भी आप निश्चिंतर हैं, आपका उत्तर बिल्कुल सही ही हो जाएगा तो यहाँ पर आप देखो, जैसे उन्होंने संकित बोला गया है, तो सभाविक सी बात है कि आंसर उसी से मैच कर रहा होगा तो हम उसी को मान लेते हैं, लेकिन यह पूरा आपके उपर निर्बर है कि आप क्या मानते हैं जैसे मान लीजेगा कि हमने नोटबुक की कीमत एक्स रुपए मान ली और कलम की कीमत हमने वाई रुपए मान ली अब आप यह देखो, जब हमने नोटबुक और कलम की कीमत मान ली अब हम प्रस्ण में देखेंगे तो आपको एक सर्थ दी हुई है कि नोटबुक की कीमत कलम की कीमत की दो गुनी है अर्थाथ आप यह सोचे कि नोटबुक की कीमत आपके पास X हो गई और कलम की कीमत आपके पास y है तो जो x है वो y का दो गुना है क्योंकि notebook की कीमत x कलम y की कीमत की दो गुनी है इस तरीके से x बरावर 2y हो जाएगा और यदि आप एक समीगरण में की तौर पर लेखेंगे अगर आप एक तरफ 0 लेके आएंगे तो आप लिख सकते हैं x-2y बरावर 0 क्योंकि आपने देखी 2y को पच्छांतर कर दिया बाई तरफ तो इस तरीके से आपका यह उत्तर हो जाएगा x-2y बरावर 0 यहाँ पर यह धान रखें कि कुछ आत्र ऐसा कर सकते हैं कि वो x को पच्छांतर कर दें तो उनके पास हो जाएगा 2y-x बरावर 0 तो यहाँ पर आपके पास दोनों उत्तर जो हैं वो दोनों उत्तर बिल्कुल ही सही है आपको इसमें बिल्कुल भी संदे करने की जरूरत नहीं है कि आखिर कौन सा सही है और कौन सा गलत दौनों ही उत्तर आपके पास बिलकुल सही है इस तरीके से आपने इस प्रशन संख्या एक को हल कर दिया चलिए अब हम अगले प्रशन पर बढ़ते हैं यह अपना इस प्रशना वाली का सबसे अंतिम प्रशन भी है यहाँ पर आप देखिए आपको बोला गया है कि निमनलेखित रहकिक समीकरणों को AX प्लस BY प्लस T बरावर 0 के रूप में व्यक्त कीजिए और प्रते एक इससिती में A, B और C के मान बताईए आप देखिए यहाँ पर आपके पास 8 रहकिक समीकरण है और आपको 8 रहकिक समीकरण में कुछ इस तरीके से करना है तो देखिए सबसे पहले तो अगर हम पहले समीकरण को उठाएं तो वो आपके पास यह हुआ है 2X प्लस 3Y बरावर 9 दसमलव 3 5 बार देखिए बार का मतलब तो आप जानते ही है कि इसका मतलब यह है पांच पुन्रवत्ती कर रहा है अनंत पनो तक तो यह आपके पास बार का मतलब हो गया अब आप यह देखो कि आपको बोला गया कि AX प्लस BY प्लस C बरावर 0 के रूपे आपको हर समीकरण को व्यक्त करना है अर्थाद आपको यह दान अखना है कि एक तरफ आपको 0 चाहिए ही चाहिए तो देखिए वो 0 आप कैसे बना सकते हैं आप चाह सकते हैं कि 9.35 बार जो आपके पास है आप उसको 22 तरफ पच्छानतर कर दें तो आपके पास हो जाएगा 2x plus 3y minus 9.35 बार बराबर 0 तो देखिए आपने ये बात अच्छी करी जैसा प्रस्ट में बोला गया था एक तरफ 0 बनना ही चाहिए तो आपने वो बना दिया अब चुंकि आपको तो इसको compare करके a, b और c के मान भी गयात करने है तो देखो 2x plus 3y अब यहाँ पर ये plus c रिखा हुआ है तो आप plus का चिन्न बनाईए और यहाँ आप minus 9.35 बार लिख दीजेगा तो इस तरीके साब आपने देखा कि ये आपके पास ax plus by plus c बराबर 0 के रूप में आ चुका है अब आपको a, b और c के मान भी जाद करने है तो अब आप ax plus by plus c बराबर 0 है इससे तुलना करेंगे तो आप देखिए आपके पास a बराबर 2 आ जाएगा क्योंकि देखिए a मतलब x का गुडांग तो इधर देखिए x का गुडांग 2 है इतरा आप देखेंगे तो b y का गुडांग है और इतर आप देखो y का गुडांग 3 है अर्था b 3 आ जाएगा और c अचरपद है तो आप देखो c plus c है और यहाँ plus minus में 9.35 बार है अर्था c का मान minus का 9.35 बार हो जाएगा इस तरीके से आपने a, b और c के मान ग्याद कर लिए है तो आपने यहाँ पर a x plus by plus c बार जीरो इस रूप में भी दर्शा दिया और a, b और c के मान भी ग्याद कर लिए अब यहाँ पर एक बात का बिल्कुल ध्यान रखें यहाँ पर देखें मैं इसको method 2 से भी बता देता हूँ method 2 में आप ये देखो कि हो सकता है कुछ ऐसा सोच है कि वो 2 x plus 3 y को पच्छांतर कर रहे है मतलब इस पूरे पार्ट को पच्छांतर कर रहे है तो 2 x plus 3 y बराबर 9.35 बार आपको ये दिया हुआ था मैं तरह लग से ही कर दे रहा हूँ अब आपने 2 x plus 3 y पूरे को पच्छांतर गिया दाई दरफ तो आपके पास हो जाएगा 0 बराबर माइनस 2 x माइनस 3 y प्लस का 9.35 बार तो अब आप ये देखो कि आप तो इसे लिख सकते हो माइनस 2 x माइनस 3 y प्लस 9.35 बार बराबर 0 तो यहाँ पर आप देखो ये भी ax plus by plus c बराबर 0 इसी रूप में आ रही है क्योंकि basically आपने एक तरफ 0 बना दिया है complete 0 होना ही चाहिए वो आपने एक तरफ बना दिया तो ये भी आपका उत्तर बिलकुल सही है तो ध्यान रखें अगर आप 9.35 बार इसको पच्छांतर करते तो आपके पास ये वाला उत्तर आ जाता और यहाँ पर आपने देखो 2x और 3y को पच्छांतर किया तो आपके पास ये उत्तर आ रहा है आपको देखने में दोनों उत्तर अलग लग लग रहे हैं लेकिन दोनों ही उत्तर सही हैं आप कोई सावी उत्तर अपने परिछा में दे सकते हैं अब यहां से आपको यहां पर भी A और B और C के मान गयात करने होंगे तो अब आप AX प्लस BY प्लस C बराबर 0 से तुलना करेंगे तो देखिए अगर आप तुलना करोगे तो देखिए यहां पर X का गुडांग तो A है और यहां पर X का गुडांग आप देखो माइनस 2 है तो आपके पास A का मान आ गया माइनस 2 देखिए Y का गुडांग B है और यहां पर Y का गुडांग माइनस 3 है तो B का मान माइनस 3 आ गया और आपके पास C का मान 9 दसमलव 3-5 बार हो जाएगा इस तरीके से आपने A, B और C के मान भी याद कर लिए हैं तो आप इन में से कोई सब्सक्राइब भी मैसट से अपना उस्तर दे सकती हैं देखने में आपको अलग-अलग लग रहे होंगे लेकिन दोनों ही उत्तर सही है अब हम देखिए पहले प्रस्न को थो हमने दोनों तरीके से बता दिया अब हम जो बाकी के भाग हैं उनको एक ही तरीके से बताएंगे यह आपके उपर निर्बर करता है कि आप कौन से तरीके से करें जैसे आप देखो दूसरे वाले भाग में आपको दिया हुआ है x-y बटे 5-10 बराबर 0 x-y बटे 5-10 बराबर 0 तो आप देखो एक तरफ तो complete 0 है अर्थात यह जो आपको ax-by-c बराबर 0 की रूप में दर्साना था उस रूप में दिया हुआ है बस आप यहाँ पर ऐसा कर सकते हैं 1 x-x बटे 5-y प्लस-10 बराबर 0 तो आपने देखो ax-by-c बराबर 0 की रूप में दर्साना दिया अब यहाँ से यदि आप तुलना करोगे तो देखो ax-by-c बराबर 0 से कंपेरिंग अर्थात तुलना कर रहे हैं अब हम x का गुणांक देखी a है और यहाँ पर x का गुणांक 1 है तो अर्थात 1 का मान 1 आ गया b का मान इसी तरीके से माइनस 1 बटे 5 और c अर्थात अचर वो माइनस 10 आ जाएगा इस तरीके से आपने दूसरा वाला भाग भी हल कर दिया अब हम तीसरे वाले भाग पर आते हैं तो देखिए तीसरे वाले भाग में आपको यहाँ पर समीकर दिया हुआ है माइनस का 2x प्लस 3y बराबर 6 यह लिख लेते हैं माइनस 2x प्लस 3y बराबर 6 तो आपको देखो एक तरस तो 0 बना नहीं है मतलब आप 6 को पच्छांदर करिए तो माइनस 2x प्लस 3y माइनस 6 बराबर 0 तो देखो आप माइनस 2x प्लस 3y प्लस माइनस 6 बरावर 0 लिख सकते हैं तो इस तरीके सा आपके पास दिखिए यह ax प्लस by प्लस c बरावर 0 यह वाली form अर्थात रूप दिखाई दे गया अब आप ax प्लस by प्लस c बरावर 0 से तुलना करेंगे तो देखो यह आप तुलना करोगे तो आपके पास देखो a का मान अर्थात x का गुड़ांग वो माइनस 2 आ गया b अर्थात y का गुड़ांग देखे 3 है और c मतलब अचरपद माइनस 6 इस तरीके से आपने a, b और c के मान भी ग्याद कर ली हैं तीसरे वाले भाग में चलिए अब हम चतुरस भाग पर वड़ते हैं तो देखे चतुरस भाग में आपको समीकर दिया हुआ है x बरावर 3y तो अब यहाँ पर देखे आपको एक तरफ तो 0 बनाना ही बनाना है यह तो आपको ध्यान रखना ही है तो आपके उपर ने पर करता है कि आप 3y को पच्छांतर करें और x को करें दो आंसर हो सकते हैं दोनों ही सही होंगे हम यह आपर एक ही करीके से आपको बता देते हैं अगर आप 3y को पच्छांतर करेंगे बाइं तरफ तो आपके पास आजाएगा x-3y बराबर 0 अब चूंकि आपको तो AX प्लस BY प्लस C बरावर 0 में दरसा ना से तो आपने एक तरफ 0 तो दरसा दिया अब देखो इस X को आप 1 इंटू X से लिख सकते हैं क्योंकि AX आपको चाहिए मतलब X कोड़ां का आप अलग से दरसा दीजेगा प्लस माइनस 3 इदर लिखा Y अब 35 में ही रही तो आप इसको 0 बरावर 0 को 6 तरीके से लिख सकते हैं तो इस तरीके से आपने देखा AX प्लस BY प्लस C बरावर 0 के रूप में आपने इसको दरसा दिया है अब इतना दरसाने के बाद आप तो A, B और C का मान ग्याद करेंगे तुलना करने पर तो आप ये देखो X कोड़ां के दर A है और इदर X कोड़ां के दर 1 है अर्थात A का मान एक हो जाएगा B मतलब Y का गड़ांक तो आप देखो माइनस 3 हो गया दर और C बरावर आपके पास 0 आ गया तो इस तरीके से आपने A, B और C के मान ग्याद कर ली है चोथे भाग में भी चलिए अब हम 5 में भाग पर आते हैं तो 5 में भाग में आपको बोला गया है 2X बरावर माइनस का 5Y तो 5 में भाग को हल कर लेते हैं 2X बरावर माइनस का 5Y है तो आप माइनस 5Y को पच्छा अंसर करेंगे तो 2X प्लस 5Y बरावर 0 ये आपके पास आ जाएगा अब यहां से आप ये देखिए कि आपको तो इसे AX प्लस BY प्लस C बरावर 0 में दरसाना था तो आपने एक तरफ 0 कम्प्लीट बना दिया अब आप इनको अलग-अलग गुडांकों में ऐसे लिख दीजेगा आप चूंकि अचरपत तो यहां है ही नहीं तो आप प्लस 0 बरावर 0 लिख दीजेगा तो यह AX प्लस BY प्लस C बरावर 0 के रूप में आ चुका है अब आप AX प्लस BY प्लस C बरावर 0 से तुलना करेंगे तो अगर आप इनसे तुलना करोगे तो देखो A मतलब X का गुडांक होता है तो देखो इधर X का गुडांक तो 2 है B अर्थात Y का गुडांक आप देख सकते 5 है और C अर्थात अचरपद आप देखो अचरपद तो 0 है इस तरीके से C का मान 0 आ गया तो A का मान 2, B का मान 5 और C का मान 0 ये आपका आभी चुका है पांच में वाले भाग में अब हम अगले वाले भाग पड़ बलते हैं भाग संख्या 6 पर भाग संख्या 6 में आपको बोल दिया गया 3X प्लस 2 बरावर 0 अब यहाँ पर आप एक बात पर गौर करें कि यहाँ पर Y का कोई भी गुडांक तो ही नहीं अर्थात Y गाला पत तो ही नहीं ध्यान लखें कभी भी Y 0 नहीं होता है उसका गुडांक 0 होता है तो देखी जैसे 3X प्लस यहाँ पर Y 0 नहीं हुआ है यह हमेशा गुडांक 0 होता है प्लस 2 बरावर 0 इस बात को बिल्कुल कंटस्ट करने जो अभी हमने आपको बताई कि कभी भी कोई पद नहीं है तो वो पद अर्थात Y 0 ना होकर उसका गुडांक 0 होता है योगि छात्र को इसी में संदे होता है और वो बोलते है Y 0 होगया कभी भी Y 0 नहीं होका उसका गुडांक 0 होगा अब यहां से आप देखो आपने इसको दरसातो दिया AX प्लस BY प्लस C बरावर 0 वाली फॉर्म में अब आप इसी से तुलना कर दोगे तो आपके पास A और B और C के मान आ जाएंगे तो देखे A का मान 3 आ जाएगा B अर्थाद Y का गुडांक यह 0 आ जाएगा और C अर्थाद अचर पर यह आपके पास 2 आ जाएगा अब हम अगले वाले भाग पर बढ़ते हैं साथ में भाग में आप देखिए आपके पास एक रेक्षिक समीकर दिया हुआ है Y माइनस 2 बरावर 0 तो यहाँ पर भी आप गौर करेंगे तो आपको X का पद नहीं दिया गया है तो ध्यान रखें कभी भी X 0 नहीं होता उसका गुडांक 0 हुआ होगा इसका मतलब आप इसे लिख सकते हैं 0 X प्लस अब Y का गुडांक तो कुछ भी नहीं है मतलब एक दिखाई दे रहा है कुछ भी नहीं है मतलब एक लिखते हैं तो यह हो गया और माइनस 2 है तो प्लस माइनस 2 बरावर 0 आपने लिख दिया इस तरीके से आपने AX प्लस BY प्लस C बरावर 0 इस रूप में अर्थाद एक व्यापक समीकरन लिख दिया अब आप AX प्लस BY प्लस C बरावर 0 से ही तुलना कर देंगे तो यदि आप देखो तुलना करोगे तो आपके पास A, B और C के मान मिलेंगे तो देखे A अर्थाद X का गुणांग होता है तो आप देखो इधर X का गुणांग तो 0 है तो A बरावर आपके पास 0 आ गया B आपके पास होता है Y का गुणांग तो आप देखो यह आपके पास 1 आ चुका है B का मान और C अर्थाद अचरपत यह आपके पास माइनस 2 आ गया इस तरीके से आपने साथवा भाग भाग भी हल कर दिया अब हम इस प्रश्ण के सबसे अंतिम भाग पर हल कर चलते हैं अर्थाथ आठवे वाले भाग पर तो देखिए आठवे वाले भाग में आपको बोला गया है कि जो आपके पास समीकरण है वो है 5 बराबर 2X तो चलिए सबसे पहले हम आठवा भाग भाग भी उतार लेते हैं 5 बराबर 2X तो अब यहाँ पर आप देखो आपके उपर नर्वर कर रहा है कि आप 2X को पच्छांतर करना चाते हैं या 5 को तो जैसे देखिए अगर मैं 5 को पच्छांतर करूँ दाई तरफ तो यह आपके पास हो जाएगा 0 बराबर 2X-5 तो आप देखो इसे तो 2X-5 बराबर 0 लिख सकते हो तो आपने एक तरफ 0 तो बना दिया अब आपने देखा यहाँ पर तो Y का कोई पद ही नहीं है इसका मतलब Y का गुडांक 0 हुआ होगा तो आप इसे को लिख सकते हैं 2X प्लस Y का गुडांक 0 और फिर आपने Y लिख दिया प्लस इस-5 को आप प्लस करके माइनस 5 लिख सकते हैं इस तरीके से तो आपने AX प्लस BY प्लस C बरावर 0 इस रूप में दर्सा दिया अब आप AX प्लस BY प्लस C बरावर 0 से ही तुलना कर देंगे और A, B, C के मान ग्याद कर लेंगे तो देखो अगर आप तुलना करोगे तो A अर्थाद X कोणांक है तो इदर देखो X कोणांक का आपके पास 2 है तो इस तरीके से A कमान 2 आजाएगा Y का गुणांक आप देखे B है और इदर आप y का गुणांक देखो 0 है अर्थाद B कमान 0 आजाएगा और प्लस C बरावर है प्लस-5 उर्था C-5 के बरावर होगे इस तरीके से c-5 हो जाएगा तो यहां से आपने ये पूरा प्रश्न भी हल कर दिया है